हेलो, आज हम लोग एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चित्र के बारे में पढ़ेंगे जो कि है दक्षिणी शैली का और दक्षिणी शैली के गोलकुंडा से संबंधित है। चित्र जो है चित्र जो है वो है चाँद बीबी पोलो खेलते हुए। चाँद बीबी पोलो खेलते हुए चित्र का नाम है और ये चित्र है दक्षिणी शैली का, दक्षिणी शैली में भी गोलकुंडा का। और गोलकुंडा की जो स्थापना हुई थी वो अब 1512 में हुई थी। गोलकुंडा की स्थापना 1512 में हुई थी। आप देख पा रहे होंगे ये जो चित्र है गोलकुंडा का, चाँद बीबी पोलो खेलते हुए ये चित्र है। इसी के बारे में बहुत ही इम्पोर्टेंट चित्र है और शैली से संबंधित है। चाँद बीबी पोलो खेलते हुए जो कि गोलकुंडा शैली का है और देख पा रहे हैं। और इसका जो संग्रह है, संग्रह जो इसका है वो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। जो हमारी गोलकुंडा की इसमें पढ़ते हैं तो हर एक जो हम पढ़ते हैं चार पांच शैलियाँ पढ़ते हैं दक्षिणी शैली की, तो उसमें उसमें से शैलियों में शाही भी याद रखनी रहती है। जैसे कि अहमदनगर की निजाम शाही है, वैसे ही गोलकुंडा जो है हमारी गोलकुंडा की जो शाही है वह कुतुब शाही है। गोलकुंडा की कौन सी शाही हो जाएगी? कुतुब शाही हो जाएगी। और एक चित्रित चित्रित ग्रंथ भी पढ़ना लगता है गोलकुंडा शैली का, वो है दीवान ए हाफिज़। चित्रित ग्रंथ है जो वो दीवान ए हाफिज़ है। दक्षिणी शैली का जो हम टाइम पीरियड पढ़ते हैं वो सोलह से उन्नीसवीं सोलह से उन्नीस उन्नीसवीं सदी तक पढ़ते हैं दक्षिणी शैली का टाइम पीरियड। हमने ये तो देख लिया कि ये जो चित्र है वो चाँद बीबी पोलो खेलते हुए दक्षिणी शैली का है, दक्षिणी में भी गोलकुंडा का है और गोलकुंडा का जो शाही वो हमने पढ़ा, कुतुब शाही स्थापना जो हुई थी। अब तक हम अब हम देख लेते हैं कि हमने क्या क्या पढ़ा है और हमें क्या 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 याद रखना चाहिए। तो वो जो हमने पढ़ा अभी तक वो हमने क्या क्या देखा कि हमने एक चित्र पढ़ा, तो चित्र दिख भी रहा है सामने स्क्रीन पे कि चाँद बीबी पोल चाँद बीबी पोलो खेलते हुए। ये जो चित्र है राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। यह चित्र गोलकुंडा शैली से संबंधित है और गोलकुंडा जो की स्थापना हुई थी 1512 में हुई थी। यह कुतुब शाही के अंतर्गत आता है। इसके जो और हम एक चीज़ देखते हैं कि यहाँ पे एक चार मीनार की भी स्थापना हुई थी हैदराबाद में, तो ये भी ध्यान रखते हैं, इसी से, इसी शैली से संबंधित रहता है। और इस शैली में क्या देखते हैं, और कुछ चित्र और भी है इसके, जैसे मैना और नारी चेस्टर बीटी संग्रहालय में है, जो कि इस पृष्ठ, जो कि मैना और नारी जो चित्र है उसकी जो पृष्ठभूमि है सुनहरी है और पर्वतों का चित्रण भी उसमें किया गया है। और हम क्या देखते हैं, जो गोलकुंडा शैली है उसमें एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट रहता है कि गोलकुंडा की पासवान और नृत्यांगनाएं सुंदर व कीमती आभूषणों को पहनने के लिए प्रसिद्ध थी। तो गोलकुंडा शैली का एक और चित्र है, पांच नृत्यांगनाओं का चित्र, जो कि ब्रिटिश संग्रहालय लंदन में है। और जो हम स्क्रीन पर जो दिख रहा है चांदनी पोलो खेलते हुए, वह राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में संग्रहित है। और एक हमने चित्रित पोथी पढ़ी थी दीवान हाफिज, इसका जो वंश होता है उसकी जो शाही होती है वो कुतुब शाही होती है। तो इतनी जो कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें थी वो मैंने बता दी गोलकुंडा के बारे में। तो thank you, keep watching and sharing. फिर हम किसी और चित्र के साथ अगली वीडियो में मिलते हैं।